हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। And today we are going to discuss about the supply का एक टॉपिक, जहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे जो है सप्लाई में चेंज आने के कारण उसका EFFECT PRICE पे क्या पड़ता है। यूजुअली हमने जब सप्लाई का लॉ पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि जैसे जैसे PRICE ऊपर जाता है वैसे वैसे सप्लाई भी ऊपर जाती है एंड इसका वाइस वर्सा, यानी कि PRICE अगर नीचे आता है तो सप्लाई भी नीचे आती है, यानी इन दोनों में एक पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, तू जहाँ मैं वहाँ वाला सिचुएशन कि PRICE ऊपर तो सप्लाई भी ऊपर, PRICE नीचे तो सप्लाई भी नीचे। But what if due to another reasons और ड्यू टू अनदर रीजंस जो मार्केट में अवेलेबल हैं उनकी वजह से अगर सप्लाई में कुछ चेंज आता है तो उसका EFFECT फिर PRICE पे क्या पड़ता है। Because ये इकोनॉमी है, ऐसा नहीं है कि सीधा सीधा सिर्फ PRICE में चेंज आएगा तभी सप्लाई बदलेगी, और भी फैक्टर्स होते हैं और भी कई फैक्टर्स अवेलेबल होते हैं, ठीक है, जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं सप्लाई को। अब सप्लाई में चेंज आया है तो क्या PRICE में कोई चेंज नहीं आएगा, तो वो अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। चलिए अब बात आती है भैया सप्लाई में चेंज आ रहा है तो सप्लाई में दो तरीके के चेंज आ सकते हैं, या तो सप्लाई बढ़ रही है या फिर सप्लाई घट रही है। तो सबसे पहले केस नंबर वन, केस या सिचुएशन नंबर वन हम डिस्कस करते हैं, that is increase in supply, यानी कि सप्लाई में जब बढ़ोतरी हो रही है, सप्लाई में जब बढ़ोतरी हो रही है। देखिए ये आपका एक नॉर्मल सा एक सप्लाई कर्व हम बनाते हैं पहले, ठीक है, ये नॉर्मल सप्लाई कर्व है जो कि कुछ इस तरीके का होता है, ओके। एंड ये आपका एक पॉइंट है, लेट सपोज ये वाला एक पॉइंट है जहाँ पे ये वाला पोर्शन आपका मैच कर रहा है, ओके। अब देखिए ये आपका पहले वाला सप्लाई कर्व है, ये आपका पहले वाला सप्लाई कर्व है। अब इसकी वजह से क्या हुआ, due to many another reasons, जैसे कि किसी का टेस्ट, किसी को जो है नहीं पसंद ये वाला प्रोडक्शन करना, इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ गया है, या अदर रीजंस की वजह से यहाँ पे सप्लाई में कमी आ गई है। अब जब सप्लाई में कमी आती है तो अब देखो PRICE जो है यहाँ पे कैसे चेंज करेगा। देखिए सप्लाई में कमी आई, यानी अब ये वाला सप्लाई कर्व आपका बन गया, यानी सप्लाई कर्व जो है शिफ्ट हो गया rightwards, supply curve shift हो गया राइटवर्ड्स। अब यहाँ पे क्या PRICE में भी कुछ बदलाव होगा? बिल्कुल होगा। अब यहाँ पे जो चेंज आया है वो सप्लाई में आया है, जो चेंज आया है वो सप्लाई में आया है, तो इसकी वजह से अब यहाँ पे और क्या-क्या चेंज आएंगे ये देखो। पहले आप क्वांटिटी इतनी डिमांड कर रहे थे और PRICE आपका ये वाला था। अब सप्लाई चेंज हो गई है, सप्लाई में परिवर्तन आया है, और यहाँ पे सप्लाई में परिवर्तन कैसा आया है, क्वांटिटी बढ़ने का, यानी कि सप्लाई बढ़ने का। अब सप्लाई बढ़ने की वजह से जो चेंज आया है तो ये जो नया पॉइंट बना है इसके कारण एक नया P1 यहाँ पे आपको दिखेगा, P1 एक नया आपको दिखेगा, और साथ ही साथ एक डिमांड कर्व, क्योंकि हमें इक्विलिब्रियम का भी ध्यान रखना है, तो ये इक्विलिब्रियम के लिए ये जो डिमांड कर्व है, ये डिमांड कर्व है, ये पहले इक्विलिब्रियम बना रहा था यहाँ, अब बना रहा है यहाँ, यानी इक्विलिब्रियम पॉइंट भी शिफ्ट हो गया है।
अब थोड़ा और अच्छे से समझते हैं बेटा। देखो, प्राइस में चेंज होने के कारण तो सप्लाई चेंज होती ही होती है, लेकिन लेट्स सपोज आप एक प्रोडक्शन करते हो कोई प्रोडक्ट की, ठीक है। अब आपने सोचा कि यार मुझे ये वाला ना प्रोडक्ट नहीं बेचना क्योंकि मेरे पास कुछ और ऑल्टरनेटिव्स आ गए जिसमें मैं अच्छा कमा सकता हूँ, या फिर जो है ऐसा हो, इस आ, हो सकता है कि आपके पास जो ऑल्टरनेटिव आया है आपको लग रहा है कि यार ये शायद ख़राब है, अब मैं इसमें पैसा कमा सकता हूँ, ठीक है। तो कई सारे रीजन्स हो सकते हैं। तो वहाँ पर आप सोच सकते हो कि नहीं अब मैं इस प्रोडक्ट की सप्लाई नहीं करूँगा, या फिर अरे नहीं नहीं इस प्रोडक्ट की अब मैं सप्लाई बहुत ज़्यादा करूंगा क्योंकि फ्यूचर में प्रोडक्शन है कि ये और अच्छा चलेगा। तो दोनों सिचुएशन हो सकती है जिसकी वजह से आप सप्लाई घटा सकते हो या बढ़ा सकते हो, और इसके पीछे का जो रीज़न है वो आपका प्राइस नहीं होता, बाकी की चीज़ें होती हैं, राइट। अब लेट सपोज ऐसा ही कोई एक फैक्टर आया जिसकी वजह से आपने डिसाइड किया एज अ प्रोड्यूसर कि अब मैं इस वाले प्रोडक्ट की जो है सप्लाई ज़्यादा करूंगा। जैसे कि मेरे पास मार्कर है, ठीक है, अब मुझे लग रहा है बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो टीचर्स को मार्कर्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैंने मार्कर्स की सप्लाई बढ़ा दी, बहुत ज़्यादा सप्लाई बढ़ा दी। पहले मैं सौ क्वांटिटी बेचती थी, अब मैं पाँच सौ क्वांटिटी मार्केट में ला करके खड़ी कर रही हूँ। तो यहाँ पे पहले मैं कम क्वांटिटी करती थी, अब मैं ज़्यादा क्वांटिटी कर रही हूँ। अब मैंने सौ की जगह पाँच सौ क्वांटिटी मार्केट में ले लेकर के मैं चली गई हूँ, बैठा दिया मैंने कि ये लो ये लो इतने मार्कर्स मेरे पास अवेलेबल हैं। तो अब क्या होगा कि लोग कहेंगे यार ये मार्कर्स बहुत सारे लोगों के पास आ गए हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप ही एक सिंपल प्रोड्यूसर हो जो कि ये चीज़ें करेगा, ऑब्वियसली बहुत सारे और लोग भी हैं जो कि क्या करेंगे, जो कि सेम तरीके से क्वांटिटीज़ बढ़ा देंगे। आपने देखा होगा कई बार क्या होता है, सीज़न होता है या कुछ और रीज़न हो, सीज़न होता है, तो कई बार क्या होता है कुछ पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स जैसे कि सब्जियां, कुछ अच्छी चीज़ें वो एकदम से मार्केट में आ जाती है, ठीक है। कोई ऐसा पर्टिकुलर वेजिटेबल जो कि एकदम मार्केट में आ जाता है, तो वो सिर्फ आपकी शॉप पे नहीं आता, और भी कई लोगों की शॉप पे आता है। और इस वजह से क्या होता है, जब बहुत सारे लोगों के पास प्रोडक्ट की एकदम से वो भरमार लगा लेते हैं कि आओ आओ ले जाओ ले जाओ, तो उसकी वजह से क्या होता है, जो मार्केट में लोग होते हैं, ठीक है, जो मार्केट में लोग होते हैं उनको पता है कि यार यहाँ से नहीं मिल रहा, चल आगे की शॉप से ले लेते हैं, क्या पता कम प्राइस में मिल जाए। तो यहाँ पे आप एज एन सप्लायर सोच रहे हो, अदर पर्सन जो उसको खरीदने आया है वो कह रहा है अच्छा तेरे पास भी पाँच सौ पड़ी है, देनी है तो दे, नहीं देनी कोई नहीं, बहुत सारे लोग मार्केट में बैठे हैं जो जिनसे हम खरीद सकते हैं। तो इस वजह से अब आप क्या क्या हो जाएगा कि आप कहोगे चल ठीक है दो रुपये कम में ले जा, पर ले जा, ठीक है, तीन रुपये कम में ले जा, चल ले जा। तो ये चीज़ आपकी यूजुअली होती है जब बहुत सारी क्वांटिटी आपके पास किसी चीज़ की होती है, सिर्फ आपके पास नहीं होती, मार्केट में कई सप्लायर्स कर रहे होते हैं। सो उस वजह से क्या होता है, मार्केट में जो आपके बायर्स होते हैं वो कहते हैं कि भाई हमें या तो कम, थोड़ा सा कम प्राइस में दो, और एज ए सप्लायर फिर आपको थोड़ा सा प्राइस कम करना पड़ता है ताकि आप उस प्रोडक्ट को जल्दी बेच पाओ, because अब आपके पास क्वांटिटी ज़्यादा हो गई है। जिसकी वजह से क्या होता है, आपने क्वांटिटी तो बढ़ा ली, आपने क्वांटिटी तो बढ़ा ली, अब मार्केट में उसकी वजह से, उसकी वजह से अब क्वांटिटी बढ़ाने की वजह से और लोगों की डिमांड को सेटल करते हुए उसका प्राइस भी कम हो जाएगा, प्राइस भी आपका कम हो जाएगा। अब ऐसा क्यों होगा?
क्योंकि देखो डिमांड और सप्लाई के बीच में एक इक्विलिब्रियम सेट किया जा सेट होता है, तब जाकर के प्राइस डिसाइड होता है। कैसे प्राइस डिसाइड होता है? देखो ये आपका सप्लाई कर्व है, ये आपका डिमांड कर्व है। जहाँ पे ये कट हो रहा है, जहाँ ये इक्विलिब्रियम बना रहा है, वो इक्विलिब्रियम प्राइस ये वाला है और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी ये वाली है, जहाँ पे दोनों डिमांड एंड सप्लाई जो है मैनेज रहती है। वहीं पे जो है जब आपका सप्लाई कर्व शिफ्ट हो गया है तो अब नया इक्विलिब्रियम प्राइस हो गया, क्योंकि यहाँ पे डिमांड ये वाली मैच कर रही है, यहाँ पे सप्लाई और डिमांड कर्व इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो आपका क्वांटिटी है, अब जो इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है, जिस क्वांटिटी पे both the buyer and the supplier are happy now, they both, तो यहाँ पे जो है क्वांटिटी शिफ्ट हो जाएगा। सेम जो प्राइस है इक्विलिब्रियम प्राइस, वो भी आपका शिफ्ट हो जाएगा, और वो शिफ्ट कहाँ होगा? टुवर्ड्स डाउनवर्ड, यानी कि प्राइस कम हो जाएगा, क्योंकि उसको इक्विलिब्रियम प्राइस के साथ मैच करना है, राइट right? और यहाँ पे ऑल्सो द इक्विलिब्रियम पॉइंट जो कि पहले ई था, अब वो ई वन हो जाएगा, वो भी आपका शिफ्ट हो जाएगा राइट हैंड साइड को, ठीक है, क्योंकि सप्लाई भी राइट हैंड साइड को शिफ्ट हुई है, यहाँ पे इक्विलिब्रियम भी राइट हैंड साइड को शिफ्ट हो जाएगा। सो, इस तरीके से आपका पूरा ये चेंज आता है when there is increase in supply. I hope this is clear to you. अब थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं, लेट मी जस्ट ओके, मैं मैं कभी ट्राईपोड ठीक करना नहीं सीख पाऊंगी, मुझे चार साल हो गए वीडियो बनाते बनाते, बट स्टिल चलिए देखिए, जब हम बात करते हैं इंक्रीज इन सप्लाई की, so while demand remain unchange, यानी कि पहले डिमांड क्या है, डिमांड में क्या है, चेंज नहीं है। यहाँ पे आप देखो डिमांड का वही है, डिमांड का में हमने चेंज नहीं किया, बस यहाँ पे सप्लाई में चेंज हुआ, जिसकी वजह से नया इक्विलिब्रियम आपका निकल के आया है। इक्विलिब्रियम पॉइंट भी, प्राइस भी, आपका क्वांटिटी भी, सब नया निकल के आ गया। डिमांड में कोई चेंज नहीं है, बट अगर यहाँ पे सप्लाई में चेंज हुआ है और वो सप्लाई में जो चेंज है that is in surplus, surplus change हुआ है, सो जो कर्व होता है आपका वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाता है, जो आपका सप्लाई कर्व है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, जो कि इस तरीके से आपको दिख रहा है। वहीं द न्यू सप्लाई कर्व, जो नया सप्लाई कर्व है वो आपका एस वन एस वन ये वाला रहेगा, जो कि इंटरसेक्ट कर रहा होगा अब आपके डिमांड कर्व को, जो कि एक नया पॉइंट बनाएगा ई वन। अब ये नया पॉइंट जो ई वन बना है वो एक नया इक्विलिब्रियम पॉइंट है, और इस ई वन के द न्यू इक्विलिब्रियम प्राइस जो है वो रहेगा ओ पी वन, ठीक है। तो यहाँ पे पहले इक्विलिब्रियम प्राइस था ओ पी, अब वो हो गया है यहाँ, सॉरी ओ पी, ओ पी, अब वो हो गया है ओ पी वन। तो यहाँ पे ये भी चेंज हो गया, क्वांटिटी भी पहले ओ क्यू थी, अब ओ क्यू वन हो गई है, ठीक है। तो ये क्या है, equilibrium quantity, equilibrium price and equilibrium point. एक राइटवर्ड शिफ्ट जो होता है सप्लाई कर्व में, उसका रिजल्ट होता है कि एक न्यू इक्विलिब्रियम पॉइंट बनता है जहां पे प्राइस कम होता है, क्वांटिटी ज़्यादा होती है। I hope this is clear. Now the second situation, that is your decrease in supply. So decrease in supply is the second case जहां पे आपकी सप्लाई कर्व में कमी आ रही है। तो मैं इसी ग्राफ में आपको सब चीज़ें समझाऊंगी, बस इसमें थोड़ा सा चेंज करूंगी, ठीक है, थोड़ा सा चेंज करूंगी। अब देखो, ये पहले मैं पॉइंट्स चेंज कर लेती हूँ, पॉइंट्स चेंज कर लेती हूँ, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्या है, सप्लाई डिक्रीज हो रही है, तो जो पहला मेरा सप्लाई कर्व है वो ये है, let's suppose this is my पहला एक्चुअल सप्लाई कर्व। अब डिक्रीज हो रही है तो यानी कि ये उस तरी-, तरफ यानी कि लेफ्ट टुवर्ड्स जो है ये यहाँ पे हट, अ, बढ़ जाएगा, ये लेफ्ट साइड में ये शिफ्ट हो जाएगा और ये एक नया सप्लाई कर्व बनेगा that is S two S two, ठीक है, एस टू एस टू। और क्वांटिटीज कम हुई है, क्वां-, चलो मैं नया ही बनाती हूँ, ये आपको थोड़ा कंफ्यूजन, कंफ्यूजन में डाल देगा नहीं तो। चलिए देखिए अब यहाँ पे जो है, अब हम डिक्रीज की बात कर रहे हैं तो ये decrease, decrease, this is your supply curve, this is your supply curve, ठीक है, वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, ये जीरो, राइट। अब आपका पहले जो सप्लाई कर्व है वो ये वाला है, ये वाला है, ठीक है, और ये आपका डिमांड कर्व है, ये आपका डिमांड कर्व है, साथ साथ समझते हैं, ये आपका डिमांड कर्व है, ये आपका सप्लाई कर्व है, ये एस, ये एस। अब यहाँ पे ये जो पॉइंट इंटरसेक्ट कर रहा है यानी यहाँ पे आपका पहला इक्विलिब्रियम बन रहा है और ये आपकी है इक्विलिब्रियम क्वांटिटी और ये है आपकी इक्विलिब्रियम प्राइस, ठीक है। ये बात कर रहे हैं, uh, before shifting in the supply या before change in the supply. अब लेट सपोज चेंज हुआ है सप्लाई में और चेंज कैसा हुआ है, डिक्रीज वाला, डिक्रीज हुई है सप्लाई, तो यहाँ पे एक नया सप्लाई आपका जो है कर्व बनेगा, ये नया सप्लाई कर्व बनेगा, ठीक है। ये थोड़ा कुछ ज़्यादा ही स्ट्रेट हो गया, आप इसको ऐसे बनाइएगा तिरछा सा, राइट। अब यहाँ पे ये डिमांड के साथ भी टच, अ, जो है डिमांड कर्व के साथ जहाँ टच कर रहा है, अब वो नया इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया और इसी में आपकी नई क्वांटिटी आ गई और नया प्राइस भी आपको निकल के आ गया। तो this is P two, this is Q two, right. और साथ ही साथ ये आपका ई टू यानी इक्विलिब्रियम प्राइस बन गया। अब सेम सिचुएशन बेटा, सेम सिचुएशन, अब आपने सप्लाई कम कर दी, आपने सप्लाई कम कर दी, हो सकता है म-, मौसम की वजह से सप्लाई कम हो गई हो। इसका बहुत ही अमेजिंग एग्जांपल देती हूँ नींबू को लेकर के। जब एकदम बहुत ज़्यादा गर्मी आ जाती है ना तो बहुत ज़्यादा लोग जो है नींबू खरीदना पसंद करते हैं और सप्लाई पीछे से कई बार इतनी नहीं हो पाती है कि जो लोगों की सारी डिमांड को पूरा कर सके। और ऐसा नहीं है कि एक ही सप्लायर पूरा नहीं कर सकता, सब मिलकर के भी नहीं पूरा कर सकते, उनके पास थोड़ा थोड़ा अमाउंट ही होता है नींबू का या किसी भी क्वांटिटी प्रोडक्ट का, ठीक है। तो उसका जो है सप्लाई कम हो गया, उसका जो है सप्लाई कम हो गया। अब सप्लाई कम हुआ है तो वो ऊपर इस साइड में लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट हो गया है। अब यहाँ पे पहले जो है डिमांड थी इतनी, ठीक है, डिमांड कर्व था ये, सप्लाई थी ये, तो इस पॉइंट पे जो है यानी कि पहले ज़्यादा क्वांटिटीज़ पे उनका इक्विलिब्रियम बन रहा था, लेकिन अब सप्लाई कम हो गया है, ठीक है, क्वांटिटीज़ कम है हम लोगों के पास, सप्लायर्स के पास, तो यहाँ पे जो क्यू टी है यानी कि क्वांटिटीज़ कम हुई है, उसकी वजह से एक नया इक्विलिब्रियम पॉइंट बनेगा जो कि आपका ई टू कहलाया जाएगा। पहले प्राइस यहाँ पे ये था, अब प्राइस ये हो गया और क्वांटिटी ये थी, क्वांटिटी कम हो गई। देखो आप देखो क्वांटिटी कम हो गई है बट प्राइस बढ़ गया। क्वांटिटी देखो कम हो गई है बट यहाँ पे प्राइस बढ़ गया। क्यों बढ़ गया? क्योंकि अब देखो लोगों के पास क्वांटिटी कम है तो जो जिनके पास थोड़ा अच्छा पैसा है वो दो चार रुपये एक्स्ट्रा देने के लिए रेडी हो जाएंगे, जिसकी वजह से फिर सप्लायर क्या करेंगे, अच्छा एक्स्ट्रा मिल रहा है तो सबके प्राइस बढ़ा देंगे।
तो जिस वजह से क्या होगा, मार्केट में उसका प्राइस बढ़ जाएगा, क्योंकि डिमांड बहुत सारी है, सप्लाईज कम है, तो इसकी वजह से डिमांड एंड सप्लाई, डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो प्राइस अपने आप ऊपर जाता जाएगा, क्योंकि जो डिमांड करने वाले लोग हैं they are ready to pay, they are willing to pay more to get that particular product, तो उस वजह से प्राइस बढ़ जाएगा। I hope this is clear. And देखिए, while uh, demand remain unchanged due to decrease in supply, there will be a shortage. ठीक है, जब यहाँ पे आपका डिमांड अनचेंज है और यहाँ पे क्या है, सप्लाई में डिक्रीज हुआ है, तो वहाँ पे एक शॉर्टेज आ जाती है मार्केट में कि डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम हो गई है। ठीक है, यहाँ पे कर्व जो होता है वो अपवर्ड यानी कि लेफ्ट वर्ड्स जो है शिफ्ट हो जाता है, तो ये एस एस से लेकर के एस टू एस टू में शिफ्ट हो जाता है। जो न्यू सप्लाई कर्व है that is S two S two, जो कि अब इंटरसेक्ट कर रही है डिमांड को, जो कि यहाँ पे आपकी कर रही है ई टू वाले प्रोडक्ट पे, ठीक है, ई टू वाले पॉइंट पे। यहाँ पे एक न्यू इक्विलिब्रियम बन गया है, जो पहले ई था अब वो ई टू हो गया है, और इस पॉइंट पे जो प्राइस है वो बढ़ गया है, प्राइस जो है वो बढ़ गया है, पहले ओ पी था और ओ पी टू हो गया है, वहीं क्वांटिटी घट रही है क्योंकि पहले ओ क्यू था अब ओ क्यू टू टू है, तो यहाँ पे अब ये जो है क्वांटिटी में कमी आई है, प्राइस बढ़ गया है। लेफ्टवर्ड शिफ्ट हुआ है सप्लाई कर्व में, जो कि यहाँ पे क्वांटिटी में रिड्यूस करके लाता है और यहाँ पे प्राइस में बढ़ोतरी हो गई है। I hope this is clear to you how it happen, कैसे हुआ, तो वो सब चीज़ें आपको समझ में आई होगी। So let's see you in the next video. Till then take care of yourself and take care of your health. Bye.